in this module we will discuss systematic collection what is systematic collection and what is the purpose of systematic collection अगर हम systematic collection को define करें तो systematic collection is a method of collecting valuable biological specimens and preserving them long with specimens, documentation such as label and notions इसका मतलब ये है कि जो systematic collection है इसके अंदर हम जितने भी biological valuable specimens हैं उनको collect करते हैं उनको preserve करते हैं और उनको proper document करने के बाद उनको हम किसी museum के अंदर महफूस कर देते हैं अब ये ख्याल किया जाता है कि ये जो collection है ये बहुत important होती है क्योंकि जो systematic collection है basically it is a raw material for classification क्योंकि जब तक हमारे पास collection मौजूद नहीं होगी हम organisms को classify नहीं कर सकतें इसी तरह के से जो earth's bio-diversity है उसका record रखने के लिए के हमारे लाके के अंदर कौन कौन से species मौजूद है उस लाके की जो species है उनको हमें document करना पड़ेगा उनका record maintain करना पड़ेगा इसी तरह के से initially ये ख्याल किया जाता था कि जब किसी area से organisms को collect किया जाता था for example insects की collection की जाती थी तो अगर जो number of specimens थे वो जादा होते थे तो ये जो जादा specimens थे इनको duplicate consider किया जाता था इनको extra consider किया जाता था लेकिन बाद में ये पता चला कि basically किसी भी individuals के अंदर जो characters हैं उनके अंदर variability मौझूद होती है अगर हम इन character की variability को study करना चाते हैं तो उसके लिए हमें adequate sample जरूरी है अब question ये पैदा होता है कि educate से क्या मुराद है कितना जो sample है वो sufficient है इस चीज़ का answer हमें इस space के पर मिलता है कि किसी character के अंदर कितनी variability है बहुत सारे organism ऐसे होते हैं जिनके अंदर जो variability है वो बहुत काम है अगर individuals के अंदर variability काम है तो फिर इवन जो है single specimen भी हमारे पास आ जाता है तो वो sufficient है लेकिन अगर हमारे पास individuals के अंदर उनके traits के अंदर उनके characters के अंदर variability है तो हमें एक बड़ा sample जो है collect करना पड़ता है ताके हमें ये पता चल सके कि इन organisms के अंदर जो variability की range है वो कितनी है तो जितनी geographical variation या individual variation ज़्यादा होगी उतना sample size बड़ा होना चाहिए और जितनी variability individuals के दरवान में कम है उस हिसाब से variability की base के उपर जो sample size है वो भी छोटा होना चाहिए अब जो collection का size है वो इस चीज़ के उपर भी depend करता है कि हम किस किसम की study करने जा रहे हैं हमारा objective क्या है अगर हम ये चाहते हैं कि individuals के अंदर हम characters के अंदर variability को find करें हम उसके color variations को study करें हम उनके अंदर polymorphism को study करें तो इस चीज़ के लिए हमारा जो sample size है वो बड़ा होना चाहिए पर जैंपल अगर हम किसी area के अंदर एक fish fishes के पर जो है काम कर रहे हैं और उस fish के अंदर जो characters है वो highly variable है पर जैंपल उसके अंदर हम fin की बात करते हैं fin का जो character है उसके अंदर variable है तो अगर हमारे पास fish का एक single specimen है किसी भी species का तो ये single specimen sufficient नहीं है क्योंकि ये जो single specimen है इससे जो हमें information मिलेगी वो बहुत काम है इसलिए हमें एक बड़ा sample चाहिए होगा अब जो collections होती है जो systematic collections होती है ये research को facilitate करती है organisms के दर्मयान में different किसम के association find करने में इसी तरीके से systematic की base के पर हम ये decide कर सकते है कि कौन से insects हैं जिनका जो relation है वो आपस में बहुत ज़दा strong है कौन से specimen ऐसे हैं जिनका जो relation है वो distant है अब जब हमारे पास collection आती है for example हम insects की बात करते हैं जब हमारे पास insect collection आती है तो इसको दो तरीके से हम preserve कर सकते हैं एक इसका wet method है और दूसरा dry method अब wet method के अंदर क्या किया जाता है इसके अंदर हम किसी liquid preservative के अंदर animals को preserve करते हैं जैसे porifera है निमाटोर्ट है या एनलेट्स है इनकी जब preservation की जाती है तो इनको wet method के जरीए preserve किया जाता है जबके ऐसे specimen जो के hard होते हैं उनके लिए हम dry method यूज़ कर सकते हैं जैसे बहुत सारे insects जो है उनको एक proper box के अंदर dry किया जाता है और फिर उनको proper pinning process के जरीए जो है document किया जाता है लेकिन ये जो method है dry method ये जो soft bodied animals है उनके लिए prefer नहीं किया जाता तो basically दो किसम का preservation का method है एक dry method और दूसरा wet method जो dry method है ये soft bodied insects जो है या animals के लिए requirement नहीं किया जाता